आज हम बनाने वाले हैं अफगानी चिकन रोस्ट आप देख सकते हैं यह कितना लजीज लग रही है यह बहुत यम्मी बनती है और बहुत आसानी से बन जाती है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत फूलिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिए यह है इसके इंग्रीडियन्स होल चिकन लेक्स मैं यहां पर इसको डीप कट करके रखी हूं ताके इसमें मसाला अच्छी तरीके से लग जाएगा वन टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट वन कप कर्ड वन कप फ्रेश पेथी वन स्पून ब्लाक पेपर पावडर वन स्पून त्री तो फोर ग्रीन चिली चॉप्ट गरम मसाला हाफ स्पून तंदूरी मसाला टू स्पून सौल्ट स्वादनुसार एक नीम्बू रोस्टेड अन्यंस मैं इसको अल्रेडी रोस्ट करके रखी हूं यह स्मोकी फ् नारनेशन स्टार्ट करेंगे वन कब कर्ड फ्रेश क्रीम जिंजर गालिक पेस्ट अब हम यह सारे ड्राइ मसाले जाट करेंगे कस्तूरी मेथी इसको अच्छी तरीके से निक्स कर लेंगे अब हम इसमें नीम्बू एट करेंगे इसका जूस लेमन जूस इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इस तरीके से अब हम इसमें चिकन पीसे साट करेंगे इसको इस तरीके से लगा देंगे हमें हम हाफनार के लिए मारेनेशन के लिए रख देंगे। हाफनार हो चुका है चिकन अच्छी तरीके से मारेनेट हो चुकी यह हैं अब हम इसको ऊएल में अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे मैंने टू टेबल स्पून ओयल आड़ करके रखा था अब हम इसके ऊपर दालेंगे चिकन के इस तरीके से ताके यह और अच्छे से फ्लेवर आइस हो जाएगा अब हम क्लोज करके लिट पकाएंगे यह स्लो फ्लेम में पकाना है जब तक चिकन अच्छी तरीके से रोस्ट ना होजाये हम तब तक पकाएंगे देख सकते हैं यह चिकन अच्छी तरीके से पछ रहा है अब हम इसको फ्लिप करेंगे मैंने वाटर आड नहीं किया देखे हमारी चिकन कितनी यमी लग रही है अब हम इसमें थोड़ा रोस्टेड अनियन साट करेंगे इसको ढखके 10 मिनिट्स के लिए पकाएंगे ये देखे अब ये चिकन अच्छी तरीके से पक चुका है अब हम बीच में कटोरी रखेंगे ताके हम इसके अंदर एक चाकोल रख सकेंगे ये चाकोल अल्रेड़ी गरम करके यूज़ कर रही हूं है ताके इसमें स्मोकी फ्लेवर आएगा हम थोड़ा घी अट करेंगे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से स्मोक आ रहा है अब हम इसको ढख के फाइफ मिनिट्स के लिए रखेंगे हम ये हो गया है अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे ये चिकन को प्लेट में काल लिया है अब जो ये लेफ्टोवर मसाला है हम इसके उपर डालेंगे इस तरीके से इतनी यम्मी लग रही है ये इसके बादेशोगर मसाला है